नमस्कार दोस्तों, education ki nai duniya में आपका स्वागत है। मैं जितेंद्र कुमार जौली, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय द्वारा M.Ed., L.L.B. और L.L.M. विषय की जो प्रवेश परीक्षाएं आयोजित की गई थी उसकी Counselling का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। किस किस मेरिट तक के अभ्यर्थियों को किस किस तिथि पर Counselling के लिए बुलाया गया है, जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं L.L.M. विषय की Counselling की। तो L.L.M. विषय में जितने भी कैंडिडेट ने आवेदन किया है, यदि उनकी रैंक 1 से लेकर 200 तक आई है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हों, तो उनको यहाँ 26 अगस्त 2019 को Counselling में प्रतिभाग करना है। इसके अलावा एससी, एसटी, ओबीसी कैटेगरी के जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने L.L.M. में एडमिशन लेने के लिए आवेदन किया है, सभी की Counselling 26 अगस्त 2019 को होनी है और सभी को 11 बजे रिपोर्टिंग करनी है। अब बात करते हैं L.L.B. 5 वर्षीय कोर्स की। तो जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने 5 वर्षीय L.L.B. के लिए आवेदन किया है, सभी को 27 अगस्त 2019 को 11 बजे Counselling में प्रतिभाग करना है। इसके बाद हम बात करते हैं L.L.B. 3 वर्षीय कोर्स की। तो 28 अगस्त 2019 से L.L.B. की Counselling चल रही है और 28 अगस्त को 1 से लेकर 150 तक रैंक वाले कैंडिडेट को बुलाया गया है, चाहे वो जनरल कैटेगरी से हो, ओबीसी से हो, एससी से हो, एसटी से हो। इसके साथ साथ ऐसे कैंडिडेट जो कि स्पेशल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, जैसे freedom fighter, ex serviceman, physically handicapped ETC, जितने भी लोगों ने यहाँ पर आवेदन किया है वो इस कैटेगरी से संबंधित हों तो उनको भी 28 अगस्त 2019 को Counselling में प्रतिभाग करना है। इसके अलावा 29 अगस्त 2019 को भी Counselling होनी है और 151 से लेकर 350 तक की रैंक वालों को जो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं यहाँ Counselling में प्रतिभाग करना है। इसके बाद 30 तारीख को भी Counselling है और 30 तारीख को 351 से लेकर 550 तक की रैंक वाले कैंडिडेट को Counselling के लिए बुलाया गया है। 31 तारीख को भी Counselling है और यहाँ पर 551 से लेकर 750 तक रैंक वाले कैंडिडेट को Counselling में बुलाया गया है। 2 सितंबर को भी Counselling है और यहाँ पर 751 से लेकर 995 तक रैंक वाले अभ्यर्थियों को Counselling के लिए बुलाया है। सभी अभ्यर्थियों को प्रातः 11 बजे रिपोर्टिंग करनी है। अब बात करते हैं M.Ed. विषय की Counselling की। M.Ed. विषय की जो Counselling है वो 4 सितंबर 2019 से प्रारंभ होगी और 1 से लेकर 150 तक रैंक प्राप्त करने वाले सभी वर्गों के अभ्यर्थियों को यहां पर 11 बजे Counselling के लिए बुलाया गया है। इसके साथ साथ ही ऐसे कैंडिडेट जो स्पेशल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, जैसे freedom fighter, ex serviceman, physically handicapped ETC, जितने भी लोगों ने यहाँ पर अप्लाई किया है उन सभी कैंडिडेट को भी 4 सितंबर 2019 को Counselling में प्रतिभाग करना है। इसके अलावा 5 सितंबर 2019 को भी Counselling होगी और यहाँ एक से लेकर 350 तक की रैंक वाले सभी ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट, चाहे वो जनरल हों, ओबीसी हों, एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हों, सभी यहाँ पर Counselling में प्रतिभाग कर सकते हैं। 6 सितंबर 2019 को Counselling में वे कैंडिडेट प्रतिभाग कर सकते हैं जो ओबीसी कैटेगरी के हैं और उनकी रैंक तीन सौ इक्यावन से लेकर 600 तक है, या एससी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं जिनकी रैंक तीन सौ इक्यावन से 700 तक है। इसके उपरांत 7 सितंबर 2019 को Counselling होनी है। जनरल कैटेगरी की फीमेल जिनकी रैंक तीन सौ इक्यावन से लेकर 500 तक है, उनको यहाँ Counselling में प्रतिभाग करना है। ओबीसी कैटेगरी की फीमेल जिनकी रैंक तीन सौ इक्यावन से लेकर 700 तक है, उनको भी प्रतिभाग करना है। और एससी या एसटी कैटेगरी की फीमेल्स जिनकी रैंक 450 से लेकर 800 तक है, उनको भी 7 सितंबर 2019 को Counselling में प्रतिभाग करना है। यहाँ जो कैंडिडेट बुलाए गए हैं सभी कैंडिडेट का एडमिशन हो जाए इसकी कोई यहाँ पर गारंटी नहीं है। यदि आप इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं या Counselling लेटर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको जाना है W W W dot RMLAU dot A C dot in की साइट पर। जैसे ही आप इस साइट पर पहुंचेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको खुला मिलेगा। यहाँ आपको नीचे जाना है और नीचे आपको बहुत सारे लिंक दिखाई देंगे। यहाँ पर एक लिंक मिलेगा कैंपस एडमिशन 2019, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आप एक नए पेज पर पहुँच जाएंगे। इस नए पेज पर पहुंचने के बाद आपको बहुत सारे लिंक दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक लिंक दिखाई देगा counselling schedule for LLB three and five year course M.Ed two year and LLM. इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है और इस लिंक पर क्लिक करके आप इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। M.Ed L.L.B और L.L.M विषय की Counselling के लेटर अभी जारी नहीं किए गए हैं। जब जारी किए जाएंगे तो इसी पेज पर आपको उनका लिंक मिल जाएगा और आपको उसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्मतिथि भरकर यहाँ से वे Counselling लेटर आप डाउनलोड कर सकते हैं। Counselling लेटर पर ही आपको ये पता चलेगा कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट Counselling में ले जाने होंगे।